स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे Prerana tv Channel के तरफ से भी दीदी नमस्कार। अगर दीदी अभी तक आपने हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को DNRLM से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दीदी आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आप पहले से ही DNRLM में जुड़ी हैं तो आपसे निवेदन है कि पंचसूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा, इन पंचसूत्रों का करें पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है और वरीयता भी मिलती है। तो चलिए दीदी ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक तरफ आते हैं, जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है। यूपी ई श्रम कार्ड बड़ा आसान है दीदी, यूपी श्रमिक मजदूर कार्ड बनवाना। अगर दीदी अभी तक आपने ई श्रम कार्ड नहीं बनवाया है तो जल्द से जल्द सभी का बनवा लीजिए। यूपी श्रमिक मजदूर कार्ड पंजीकरण यूपी में मजदूरों के लिए योगी सरकार एक नई योजना लाई है जिसका नाम है यूपी श्रमिक मजदूर कार्ड। इस योजना के अंतर्गत उन सभी मजदूरों को सरकारी योजनाओं का लाभ और रोजगार के अवसर प्राप्त होंगे जिनका पंजीकरण इस योजना के अंतर्गत होगा। इस योजना का लाभ लेने के लिए मजदूर को ऑनलाइन पंजीकरण श्रम विभाग उत्तर प्रदेश की आधिकारिक वेबसाइट पर करवाना अनिवार्य होगा, जिसके बाद ही उन्हें श्रमिक मजदूर कार्ड द्वारा बहुत सी सरकारी योजनाओं में रोजगार के अवसर प्राप्त हो सकेंगे। सरकार की इस योजना का मुख्य उद्देश्य श्रमिक और प्रवासी श्रमिकों को ऑनलाइन पंजीकरण के माध्यम से रोजगार मुहैया करवाना है। अब श्रमिक अपने घर के आसपास ही रोजगार पा सकेंगे, लेकिन शर्त यह है कि श्रमिक को इस योजना में ऑनलाइन पंजीकरण करवाना होगा। अगर दीदी आप रोजगार पाना चाहती हैं, योजनाओं का लाभ उठाना चाहती हैं तो जल्द से जल्द अपना ई श्रम कार्ड जरूर बनवा लें। इस योजना में उन सभी मजदूरों को रोजगार के अवसर प्राप्त होंगे जो लॉकडाउन के कारण बेरोजगार हो गए थे।
आइए जानते हैं कि सरकार की इस योजना में पंजीकरण कैसे करवा सकते हैं। शनिवार को प्रखंड मुख्यालय स्थित सर्वश्रेष्ठ जीविका महिला संकुल संघ के कार्यालय में ई श्रम कार्ड बनाने को लेकर शिविर का आयोजन किया गया है। शिविर का उद्घाटन प्रखंड परियोजना प्रबंधक अमित कुमार, सीएफ रजनी कुमारी एवं एमबीके विभूति मंडल के द्वारा संयुक्त रूप से दीप प्रज्वलित करके किया गया। ई श्रम कार्ड सीएसपी संचालक प्रखंड के रतनपुरा गांव निवासी संतोष कुमार के द्वारा बनाया गया। मौके पर उपस्थित प्रखंड परियोजना प्रबंधक श्री कुमार ने कहा कि श्रम कार्ड से असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले श्रमिक वर्ग को काफ़ी लाभ मिलेगा। इसीलिए सभी लोगों को ई श्रम कार्ड जरूर बनवाना चाहिए। 16 से उनसठ साल की आयु का कोई भी व्यक्ति इस कार्ड को बनवा सकते हैं। उन्होंने कहा कि ई श्रम कार्ड बनवाने वाले व्यक्ति को विभिन्न सामाजिक सुरक्षा योजनाएं व अन्य सरकारी योजनाओं का लाभ मिलेगा। पीएम आवास योजना, बच्चों की छात्रवृत्ति, निःशुल्क राशन, सीमा सुरक्षा योजना और सरकार की सभी आर्थिक सहायताएं व लाभ भी इसी कार्ड से मिलेगी। इसके अलावा ब्याज मुक्त ऋण, ध्यान दें, ब्याज मुक्त ऋण की सुविधा भी इसी कार्ड से मिलेगी। वहीं सीएफ रजनी कुमारी ने कहा कि ई श्रम कार्ड बनाने के लिए जीविका कार्यालय में शिविर का आयोजन किया जा रहा है। आगे भी जीविका कार्यालय में शिविर का आयोजन कर ई श्रम कार्ड बनाया जाएगा। आज के आयोजित शिविर में लगभग एक हजार लोगों ने अपना ई श्रम कार्ड बनवाया। आइए जानते हैं दीदी कि रजिस्ट्रेशन के बाद, जी हाँ, e shram card registration के बाद क्या-क्या फायदे कौन उठा सकते हैं। e shram card portal के जरिए सरकार का लक्ष्य असंगठित क्षेत्र के 38 करोड़ श्रमिकों को फायदा पहुंचाना है। इनमें निर्माण मजदूरों के अलावा प्रवासी श्रमिक, रिहाड़ी पटरी वाले और घरेलू कामगार आदि श्रमिक हैं। ई श्रम कार्ड असंगठित क्षेत्र के कामगारों के लिए केंद्र सरकार ने इस साल अगस्त माह में e-shram पोर्टल लॉन्च किया। इससे असंगठित क्षेत्र के करीब 38 करोड़ कामगारों को फायदा होगा। इस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कराने वाले कामगार को ई एक ई श्रम कार्ड जारी किया जाएगा।
इस कार्ड की मदद से रजिस्टर्ड कामगार देश में कहीं भी कभी भी विभिन्न सामाजिक सुरक्षा योजनाओं का लाभ ले सकेंगे। इसके अलावा फ्री दुर्घटना बीमा की मदद भी है। e श्रम पोर्टल पर कामगारों के रजिस्ट्रेशन के लिए 31 दिसंबर तक राष्ट्रव्यापी अभियान चलाया जा रहा है। लेकिन इससे पहले जान लें ई श्रम कार्ड आखिर है क्या, क्या और इसे लेने के लिए पात्रता शर्तें क्या हैं। दीदी कार्ड में रहेगा 12 अंकों का यूनिवर्सल अकाउंट नंबर। असंगठित क्षेत्र के कामगारों में निर्माण मजदूरों के अलावा प्रवासी श्रमिक, रिहाड़ी पटरी वाले और घरेलू कामगार आदि शामिल हैं। ई श्रम कार्ड में 12 अंकों का यूनिवर्सल अकाउंट नंबर यानी यूएएन रहेगा। ये कार्ड पूरे देश में हर जगह वैध रहेगा। यूएएन नंबर एक अस्थायी नंबर होगा, अर्थात एक बार प्रदान किए जाने के बाद यह कामगार के लिए अपरिवर्तित, जी हाँ, अपरिवर्तित रहेगा। ई श्रम कार्ड जीवन भर के लिए मान्य है, लिहाजा इसके रिन्यूअल की कोई आवश्यकता नहीं है। कामगार नियमित रूप से अपना विवरण, मोबाइल नंबर, वर्तमान पता आदि अपडेट कर सकते हैं। अपने खाते को सक्रिय रखने के लिए वर्ष में कम से कम एक बार अपना खाता अपडेट करना आवश्यक है। ई श्रम पोर्टल पर जाकर या सीएससी के माध्यम से कामगार अपना विवरण अपडेट कर सकते हैं। अपडेट की जा सकने वाली डिटेल्स में मोबाइल नंबर, वर्तमान पता, व्यवसाय, शैक्षिक योग्यता, कौशल के प्रकार, पारिवारिक विवरण आदि शामिल है। ई श्रम कार्ड केवल असंगठित क्षेत्र के कामगारों के लिए है, लिहाजा ईपीएफओ या ईएसआईसी के मेंबर e श्रम पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाएंगे। कोई भी कामगार जो गृह आधारित कामगार, सेल्फ एम्प्लॉयड कामगार या असंगठित क्षेत्र में कार्यरत वेतनभोगी कामगार हैं और ईएसआईसी या ईपीएफओ का सदस्य नहीं है, उसे असंगठित कामगार कहा जाता है। असंगठित क्षेत्र में ऐसे प्रतिष्ठान इकाइयाँ शामिल हैं जो वस्तुओं, सेवाओं के उत्पादन, बिक्री में लगी हुई है और 10 से कम कामगारों को नियोजित करती है। ये इकाइयाँ ईएसआईसी और ईपीएफओ के अंतर्गत कवर नहीं है। असंगठित कामगार के रूप में e श्रम पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन के लिए कोई आय मानदंड नहीं है। ई श्रम पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन के लिए आय का कोई मानदंड नहीं है, लेकिन कामगार को आयकर दाता नहीं होना चाहिए। e श्रम पोर्टल पर रजिस्टर्ड श्रमिक को दो लाख रुपए का दुर्घटना बीमा कवर दिया जाएगा। तो चलिए दीदी, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर अभी तक आपने ई श्रम कार्ड नहीं बनवाया है तो जल्द से जल्द बनवा लीजिए। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद। जय आजीविका।